इस वीडियो में दी हुई जानकारी इंटरनेट से ली गई है। हम इस वीडियो में किसी भी दवाई का प्रचार नहीं करते। किसी भी दवाई का उपयोग करने से पहले अपने डॉक्टर से जरूर पूछें। अगर आप इस वीडियो को देखकर किसी दवाई का उपयोग करते हैं और आपको कोई साइड इफेक्ट होता है तो उसमें हमारी कोई जिम्मेदारी नहीं होगी।
Eucoffia Coffee Roaster और Deli Beans Light Roast Aeropress की विशेषता उनके हल्के भूरे रंग, बीन्स पर तेल की कमी और हल्का शरीर यानी कि या चिपचिपापन है। हल्का भूनना शरीर के लिए हल्का होता है क्योंकि कॉफ़ी बीन को कारमेलाइज्ड शर्करा या तेल का उत्पादन करने के लिए पर्याप्त समय तक नहीं भूना गया है। इसकी विशेषता अमेरिकन रोस्ट की तुलना में थोड़ा गहरा रंग है, जिसमें बीन की सतह पर तेल के छोटे धब्बे होते हैं। चलिए जानते हैं इसके कुछ फायदों के बारे में। एक, फ्रेंच रोस्ट में रोस्ट का स्तर उच्च होता है, जिसके परिणामस्वरूप कॉफ़ी बीन्स में भुने हुए स्वाद होते हैं और अन्य हल्के रोस्ट लोकप्रिय प्रकार की भुनी हुई कॉफ़ी के विपरीत फ्रेंच रोस्ट कॉफ़ी में अम्लीय स्वाद नहीं होता है। दो, डार्क रोस्ट कॉफ़ी शरीर के वजन को कम करती है और स्वस्थ स्वयंसेवकों में लाल रक्त कोशिका विटामिन ई और ग्लूटाथियोन सांद्रता को हल्की रोस्ट कॉफ़ी की तुलना में अधिक प्रभावी ढंग से बहाल करती है। तीन, डार्क रोस्टेड कॉफ़ी में मौजूद एंटीऑक्सीडेंट कोशिका क्षति से लड़ सकते हैं और कैंसर और हृदय रोग सहित महत्वपूर्ण स्वास्थ्य समस्याओं के जोखिम को कम कर सकते हैं। चार, सीजीए सूजन को कम करने से लेकर कोशिका क्षति को ठीक करने, कोलेस्ट्रॉल को कम करने और आपके रंग में सुधार करने तक किसी भी चीज़ में मदद कर सकता है। पाँच, ये एंटीऑक्सीडेंट मुक्त कणों से लड़ने में सहायता कर सकते हैं जो सेलुलर क्षति का कारण बनते हैं और कैंसर से जुड़े होते हैं। छह, नियासिन एक संपूर्ण आहार का एक आवश्यक घटक है और आमतौर पर पेलाग्रा जैसे विकारों से बचने में मदद के लिए इसे मल्टीविटामिन में शामिल किया जाता है।
वीडियो को पूरा देखने के लिए धन्यवाद। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को जरूर लाइक करें। साथ ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल को ऑल नोटिफिकेशन पर सेट करें।